Hello my dear friend, my name is Surabhi Singh और आज मैं आपसे Water pollution के बारे में बात करने जा रही हूँ। इसके पहले मैंने air pollution, smog and fly ash सब डिस्कस कर लिया है और 2020 के क्वेश्चंस भी डिस्कस किए हैं। तो प्लीज़ इसके पहले का वीडियो ज़रूर देखिएगा और उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा। तो आज हम बात करते हैं Water pollution. नाम से क्लियर हो रहा है, जैसे अगर हम गंगा रिवर की बात करें या ओशियन की बात करें तो इनमें जब भी आपकी कोई भी अनवांटेड या अनफिट सब्सटेंस ऐड होते हैं तो ये उसको पॉल्यूट करते हैं। लाइक गंगा रिवर के लिए तो अभी देखिए कितने सारे अभियान चलाए जा रहे हैं ताकि उसके वाटर को प्योरीफाई किया जा सके। तो ऐसे सब्सटेंस जो आपकी एक्वेटिक या जो आपकी लिक्विड सब्सटेंस को अफेक्ट करते हैं उन्हें हम कहते हैं वाटर पॉल्यूटेंट। तो इसका मेनली सोर्स क्या होता है? Point source, non point source, agriculture source, thermal pollution, underground pollution and marine pollution. First बात करते हैं हम पॉइंट सोर्स की। तो पॉइंट सोर्स के लिए क्या है कि आपको पता है कि आपका पानी किस वजह से दूषित हो रहा है, मतलब आपके पास सिर्फ एक ही सोर्स है और उस सोर्स के थ्रू आपका पानी गंदा हो रहा है। It is directly attribute to one influence. Here pollutant travel directly from source to water. Point source are easy to regulate, यानी अगर आपको पॉइंट सोर्स पता चल गया है कि पॉइंट सोर्स की वजह से आपका वाटर पॉल्यूटेड है तो आप इसको प्योरीफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है नॉन पॉइंट सोर्स। ये बेसिकली आपका किसी इंडस्ट्री या कम्युनिटी में होता है। तो जो इंडस्ट्रियल वेट वेस्ट होते हैं उनकी वजह से जो आपका टॉक्सिक या जो हाईली ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स निकलते हैं, जिसकी वजह से जो आपका इंडस्ट्री का जो डिस्चार्ज होता है और ये हमारे वाटर को जाके पॉल्यूट करता है। इसके अलावा कम्युनिटी पॉल्यूटेंट भी हो सकते हैं। लाइक अगर आपकी इंडस्ट्री घर से निकला हुआ वेस्ट, जैसे लाइक अगर आप नहाने का पानी देखिए या अपने टॉयलेट का पानी देखिए, तो ये एक तरीके से कहा जाएगा कम्युनिटी वेस्ट है। तो इसका आपके नॉन पॉइंट सोर्स में आएगा क्योंकि आपको डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज की वजह से आपका पानी पॉल्यूट हो रहा है। नेक्स्ट आता है एग्रीकल्चर सोर्सेज। एग्रीकल्चर सोर्सेज का आपका मैंने यूट्रिफिकेशन में आपको ये एग्जांपल देकर बताया था कि जब आप जो भी फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं उसमें मेनली न्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा होते हैं, तो जब आप सिंचाई कर रहे होते हैं तो उसका कुछ पानी बहकर नदी या समुद्र में जाता है, तो उसकी वजह से जो आपकी नदी का कंसंट्रेशन है रिवर का, वो क्या होता है, अफेक्ट होता है। यूट्रोफिकेशन भी होता है जो मैं पिछले स्लाइड में डिस्कस कर चुकी हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यूट्रोफिकेशन। इस वर्ड को प्लीज़ इस बार बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। नेक्स्ट आता है थर्मल पोल्यूशन, यानी जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं, इसमें जो भी वाटर यूज़ किया जाता है, वाटर का मतलब क्या है कि जो भी आपके कोल को बर्न करने के लिए हम क्या करते हैं, स्टीम का यूज़ करते हैं। तो स्टीम का यूज़ करने के लिए हम क्या करते हैं, वाटर को काफ़ी ज़्यादा हीट करते हैं। तो इस केस में जो भी वाटर आपका पॉल्यूट होता है वो हम आपका थर्मल पॉल्यूशन में काउंट करते हैं। The power plant use water as a coolant and release hot water to the original source. Sudden rise in temperature kills fishes and other aquatic animals. तो यानी अब आप हॉट वाटर को अगर आप कहीं रिवर या कहीं पर डिस्कार्ड करते हैं तो उसकी वजह से आपका जो रिवर या जो आपकी पॉन्ड का जो एक्वेटिक लाइफ होती है वो काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करती है। उसके बाद से आता है underground pollution. So underground water is threatened with contamination due to the seepage from industrial and municipal wastage. यानी जो भी आपका थर्मल अंडरग्राउंड, जैसे अगर हम कहते थे कि नल का पानी, हम लोग गांव में देखोगे तो आज भी आप नल का पानी यूज़ करते हैं। हम ये मान के चलते हैं कि नल का पानी जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा प्योर होता है, बट अभी क्या हो रहा है कि हमारे इंडस्ट्री वगैरह इतनी ज़्यादा डेवलप हो रही है, इतना अर्बनाइजेशन हो रहा है कि अब हम ये भी बोल सकते हैं कि जो हमारे अंडरग्राउंड वाटर है वो भी अब प्योर नहीं मिल रहे हैं। उसके अलावा मरीन पॉल्यूशन होता है। तो मरीन पॉल्यूशन में मेनली रिस्पॉन्सिबल आपका ऑयल स्पिल होता है, यानी जो भी आपकी ये जहाज़ होते हैं या जो भी आप कह सकते हैं कि मरीन मरीन इक्विपमेंट्स होते हैं, मर्चेंट नेवी के जो होते हैं जिनके थ्रू हमारा सामान जा रहा होता है या जो ऑयल इधर से उधर पास किया जा रहा होता है, तो कहीं ना कहीं इस इक्विपमेंट में अगर कहीं भी लूप होल आता है या कहीं भी कोई छेद हो जाता है, टैंकर ब्लास्ट कर जाता है या लीकेज हो जाती है, तो ये हमारे ओशियन के पूरे पानी को ख़राब कर देते हैं। यानी जो ओशियन होता है इसमें पूरा ऑयल आपका स्प्रेड हो जाता है, जो कि आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम की लाइफ को काफ़ी ज़्यादा हार्म करता है। तो ये आपके Water pollution की बेसिकली सोर्स हो गए हैं। अब हम इसके बाद बात करते हैं डिसॉल्व ऑक्सीजन। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि जो ओशियंस होती हैं, रिवर्स होती हैं, इसके अंदर भी एक एक्वेटिक लाइफ होती है, लाइक जो इसके अंदर फिशेज़ हैं या जो भी एल्गी हैं या जूजंथलाइन है, वो बेसिकली ऑक्सीजन जो आपके वाटर के अंदर ऑक्सीजन होता है उसकी हेल्प से ये अपनी लाइफ साइकिल को चला रहे होते हैं। तो जो वाटर के अंदर डिसॉल्व ऑक्सीजन है वो बेसिकली क्या होता है, जब इसमें आपका वेस्ट वाटर आएगा या पॉल्यूटेंट, पॉल्यूटेंट वाटर आकर जब इस ओशन के वाटर में मिलते हैं तो जो डिसॉल्व ऑक्सीजन होता है वो बेसिकली क्या होता है, कम होने लगता है। या एक तरीके से कह सकते हैं कि जो डिसॉल्व ऑक्सीजन है, यानी जो रिवर ओशियन वगैरह में जो डिसॉल्व ऑक्सीजन है पॉल्यूटेंट के मिक्स होने से वो क्या हो रहा है, कम होने लगा है। तो अगर हमारा डिसॉल्व ऑक्सीजन कम होने लगेगा तो जो ये फिशेज़ हैं वो क्या होती हैं, धीरे धीरे करके उनकी लाइफ सफ़र करती है और वो धीरे धीरे करके मरने लगती हैं। लेकिन आपको जैसे मैं आपको पहले बताई थी, कोरल्स होती हैं, जो कोरल्स होती हैं वो क्लीन वाटर में ही सर्वाइव करती हैं। जहाँ आपका वाटर पॉल्यूटेंट होगा, कोरल्स क्या करेंगी, धीरे धीरे करके इनकी डेथ हो जाती है। So presence of oxygen in dissolve form in the water, इसको हम क्या बोलते हैं, डिसॉल्व ऑक्सीजन कहते हैं। Pollutant, polluted water reduce dissolve oxygen content. जैसे मैंने आपको बताया कि जो पॉल्यूटेड वाटर होते हैं वो क्या करते हैं, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन के कंटेंट को रिड्यूस करते हैं, thereby eliminate sensitive organism like plankton, corals. With increase in temperature dissolved oxygen content decreases. Dissolved oxygen जो है उनका कंटेंट धीरे धीरे करके डिक्रीज होता है। इसका एक रीज़न ये भी होता है कि आपका सडन राइज टेम्परेचर होता है, जो भी आपका ओशियन वगैरह है इसमें अगर सडन टेम्परेचर राइज करेगा उसकी वजह से आपका डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कंटेंट डिक्रीज करेगा। तो जो ये डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है ये बेसिकली हम किस तरीके से मेज़र करते हैं? Presence of organic and inorganic waste in water decreases the dissolved oxygen content of the water. ठीक है, अब जो आपका हम डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की अगर हम बात करते हैं तो जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है इसको हम किस तरीके से मेज़र करेंगे या क्या क्राइटेरिया है? तो अगर इसकी वैल्यू 8.0 mg लीटर से कम है तो इसको हम बोलते हैं कंटामिनेटेड। यानी अगर कोई भी ये सपोज़ आपका रिवर है या ओशियन है या एक आपका पॉन्ड है, इसमें अगर हमने डिसॉल्व ऑक्सीजन को मेज़र किया वो आपका लेस देन अगर एट एम जी है तो इसका मतलब वो पानी कंटामिनेटेड है। अगर इसकी वैल्यू फोर एम जी लीटर से ज़्यादा कम है तो हम इसको बोलेंगे हाईली पॉल्यूटेड है। तो इस तरीके से हम डिसॉल्व ऑक्सीजन के बेसिस पे जो आपका रिवर है उसको जज कर सकते हैं। So the higher amount of waste increases the rate of decomposition and oxygen consumption. अब हम इस तरीके से बात करते हैं, ये टॉपिक भी बहुत अच्छे से समझिएगा डियर स्टूडेंट, कि सपोज़ हमारा ये हमारा वाटर है, इसमें हमारे पॉल्यूटेंट हमारे ऐड हो गए, तो अब इस ये पॉल्यूटेंट हमारे ऐड हो गए हैं तो हमारे इस वाटर में कुछ अच्छे और गुड बैक्टीरियाज होते हैं। ये जैसे कुछ ये जो पर्पल पर्पल है ये गुड बैक्टीरियाज है। तो ये जो गुड बैक्टीरियाज होते हैं जो ये कंटेमिनेटेड या जो ये वाटर पॉल्यूटेंट हैं इनको क्या करते हैं, धीरे धीरे करके इस वाटर से क्लियर करते हैं या हटाते हैं। आप इस तरीके से देखिए कि अगर कोई भी सब्जी आपकी ख़राब हो जाती है, सड़ जाती है, तो आप उसको बाहर फेंकते हैं तो कुछ दिनों बाद आप देखते हैं कि वो मिट्टी में अपने आप ही डिज़ोल्व हो जाता है। तो क्या वो मिट्टी में अपने आप कैसे डिज़ोल्व हो जाएगा? यानी कुछ बैक्टीरिया उसमें अपने आप जनरेट होते हैं जो उसको धीरे धीरे करके ख़त्म करते हैं और उसको डिग्रेड करते जाते हैं। वाटर में भी सेम ऐसे ही होता है कि कुछ अच्छे बैक्टीरिया होते हैं जो इस वाटर के पानी को जो कि आपका पॉल्यूटेंट की वजह से ख़राब हो गया है उसको वो क्या करते हैं, प्योरीफाई करते हैं। तो ये जो बैक्टीरिया होते हैं जो इस पॉल्यूटेंट को हटाते हैं तो इन बैक्टीरिया को जो डिसॉल्व ऑक्सीजन होती है इनकी क्वांटिटी और ज़्यादा चाहिए होती है। यानी हम एक तरीके से कह सकते हैं कि हमारे डीओ की क्वांटिटी बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे हमारा जितने नंबर ऑफ पॉल्यूटेंट वाटर आपके जो रिवर में मिक्स होते जाएंगे उतने नंबर ऑफ डिसॉल्व ऑक्सीजन की क्वांटिटी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगी हमें उस वाटर को प्योरीफाई करने के लिए। होपफुली आपको समझ में आया होगा ये बात।
So we can say high amount of waste increase the rate of decomposition and oxygen consumptions. जैसे जैसे आपका वेस्ट इंक्रीज करेगा वैसे वैसे जो आपके वाटर में वाटर कंजप्शन या डिसॉल्व ऑक्सीजन है वो आपका उसकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती जाएगी, ठीक है। So the demand for oxygen is directly related to increasing input of organic waste and is impressed as a biological oxygen demand. ठीक है, इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझिए डियर स्टूडेंट। जो चीज़ें मैं नहीं लिख पाई हूँ स्लाइड में उसको मैं बोल कर बता रही हूँ, तो वीडियो पॉज करके इस लाइंस को ज़रूर लिखिएगा। अब जो नया टर्म आया है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, इसका ये मतलब है कि बायोलॉजिकल ऑक्सीजन जो डिमांड है ये बेसिकली एक टर्म है, एक पैरामीटर है जो आपका ये बताता है कि कितने नंबर ऑफ पॉल्यूटेंट आपके वाटर में मिक्स हुए हैं। इसका ये मतलब है कि जितना आपका, आपका बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड यानी बी ओ डी ज़्यादा लगेगा, इतना हम कह सकते हैं कि जो आपका पॉल्यूटेंट है उतना ज़्यादा आपके वाटर को डिस्कार्ड किया होगा। यानी बी ओ डी आपका बेसिकली बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड आपका ये बताता है कि इतने नंबर ऑफ ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट इस वाटर में बढ़ गई है। ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट क्यों बढ़ रही है? क्योंकि बैक्टीरिया इस जो पॉल्यूटेंट है उसको क्या कर रहे हैं, डिग्रेड कर रहे हैं या उसको डिसॉल्व कर रहे हैं, इसके लिए उन्हें और ज़्यादा डिसॉल्व ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ रही है। So, water pollution by organic waste is measured in terms of biochemical oxygen demand. Biochemical oxygen demand, actually यहाँ पे बायोलॉजिकल लिखा है, ये आपका बायोकेमिकल होगा। So BOD is the amount of dissolved oxygen needed by bacteria in decomposing the organic waste present in water. Hopefully आपको ये लाइन क्लियर हो गई होगी, मैं दोबारा रीड कर रही हूँ। Amount of dissolved oxygen needed by bacteria, ये जो बैक्टीरिया है ये अच्छे बैक्टीरिया हैं, इनको डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ रही है ताकि वो डिकम्पोज कर सकें ऑर्गेनिक वेस्ट को, ठीक है। बट ये क्या होते हैं, जो बायोडिग्रेडेबल मैटर होते हैं उन्हीं को डिकम्पोज कर रहे होते हैं। So the higher value of BOD in indicates low DO content of water. BOD is limited to biodegradable material only. ये एक इसकी लिमिटेशन है। अब अगर हम बात करें केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, जिसको हम सीओडी कहते हैं, इसमें क्या होता है कि ये आपका बायोडिग्रेडेबल एंड जो आपके नॉन बायोडिग्रेडेबल मैटर है लाइक प्लास्टिक, मरकरी वगैरह, इनको भी ये क्या करते हैं, डिसॉल्व करने के लिए हेल्प करते हैं। तो कहा जाएगा कि सीओडी का काम सेम वही होता है, बट इसमें ये नॉन बायोडिग्रेडेबल मैटर को भी कंसीडर करते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि सीओडी की परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी होती है। Chemical oxygen demand is slightly better mode used to measure pollution load in a water. It is measure of oxygen equivalent of requirement of oxidation of total organic matter.
अगर हम इसके इफेक्ट की बात करते हैं तो इफेक्ट ऑन ह्यूमन हेल्थ, अगर हम मरकरी की बात करते हैं तो जो आपके वाटर में जो भी मरकरी डिज़ोल्व हुई रहती है तो ये एक बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूटेंट का काम है। इस पर पिछले साल क्वेश्चन भी पूछा गया है। Mercury compound in a waste water are converted by bacterial action into extremely toxic methyl mercury. इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट आता है। इस डिसीज़ को हम कहते हैं मिनीमाटा डिसीज़। तो मिनीमाटा डिसीज़ आपका किस कंटेमिने किस पॉल्यूटेंट से रिलेटेड है? मरकरी से रिलेटेड है। इसके अलावा अगर हम कैडमियम की बात करते हैं तो कैडमियम की वजह से जो आपका बेसिकली इटाई इटाई डिसीज़ होता है, जिसकी वजह से जो आपका का जॉइंट पेन है उसमें पेन शुरू हो जाता है। So water contaminated with cadmium can cause itai itai disease, also called ouch ouch disease. इसका नाम आउच आउच भी है, याद रखिएगा। उसके बाद से आपका आता है nitrate. Excess nitrate in a drinking water reacts with haemoglobin to form non functional methemoglobin and impairs oxygen transport. This condition is called methaemoglobinaemia और a blue baby blue baby syndrome. So blue baby syndrome किससे रिलेटेड है? आपका नाइट्रेट से रिलेटेड है। इसमें क्या होता है? इम्पेयर्स ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होता है। फिर आपका आता है fluoride ions. So excess fluoride in a drinking water cause neuromuscles disorder. इसमें बेसिकली क्या होता है, इसको फ्लोरोसिस भी कहते हैं। बेसिकली इसमें भी आपका जो जॉइंट्स होते हैं इसमें पेन शुरू हो जाता है। High concentration of fluoride ion is present in a drinking water is thirteen state of India. Basically thirteen state अगर हम देखेंगे जहाँ पर हम बोलते हैं कि रिवर के पानी में फ्लोरीन पाया जाता है। उसके अलावा आता है आर्सेनिक। इसको हम ब्लैक फुट डिसीज़ भी कहते हैं। Arsenic contamination is a serious problem in the Ganga Delta and West Bengal, causing a serious arsenic poisoning of large number of a people. Chronic exposure of arsenic cause black foot disease. It also causes diarrhea. का मेन रीज़न क्या है? Over exploitation of a ground water may lead to arsenic disease in a water pollutant. फिर आपका आता है लेड। लेड में बेसिकली आपका एनीमिया, गम होते हैं उसके अराउंड में आपकी ब्लूइश लाइन आ जाते हैं, तो लेड का बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट आता है। उसके बाद आता है pathogens in pathogens in water creates jaundice, typhoid, amoebiasis. तो इसके अलावा यूट्रोफिकेशन भी आपका वाटर पॉल्यूटेंट का इफेक्ट है। तो ये बेसिकली ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है स्लाइड का, इसको ज़रूर नोट डाउन कर लीजिएगा। कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। इंक्रीज बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, यानी biological oxygen demand B O D. अगर बी ओ डी जो आपका मेजरमेंट एक पैरामीटर है, इसकी डिमांड हाई हो रही है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो भी आपके वाटर पॉल्यूटेंट्स है वो काफ़ी ज़्यादा वाटर को अफेक्ट किए हैं। Low microbial contamination, Absence of microbial pollutant, high level of microbial contamination. तो यहाँ पर आपका सिर्फ थर्ड ऑप्शन हो जाएगा high level of microbial contamination, यानी वाटर जितना पॉल्यूट होगा उतना ज़्यादा ही आपको बीओडी की डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी, यानी आप डिसॉल्व ऑक्सीजन को ज़्यादा से ज़्यादा देंगे ताकि बैक्टीरिया आपके जो ये माइक्रोबियल कंटेमिनेशन है इनको डिग्रेड डिग्रेड कर सकें या डिस्कार्ड कर सकें। तो यहाँ पर अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा डियर स्टूडेंट। मैं बहुत मेहनत से वीडियो बना रही हूँ, सिर्फ आप एक अप्रेजल देंगे या एक thank you comment भी करते हैं तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो प्लीज़ मुझे मोटिवेट कीजिए ताकि मैं आपके लिए बहुत सारी वीडियोस बना सकूँ और आपका टेक्निकल पार्ट भी जल्दी शुरू कर सकूँ। Thank you.